नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। जून महीने का राशिफल लेकर आपके सामने हूं और संपूर्ण राष्ट्र मेरा निवेदन है कि 12 के 12 राशियों के लिए जून का महीना बहुत महत्वपूर्ण है और चराचर जगत के लिए यह महीना कुछ लाभ भी है तो बहुत कुछ सावधानी का संकेत भी दे रहा है, क्योंकि इस महीने में देवाधिदेव शनिदेव, बृहस्पति देव और बुध देव तीनों वक्री रहेंगे। और 10 जून 2021 शनि जयंती महोत्सव, तो जून का महीना आप सभी लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। थोड़ी देर आप मेरे साथ रहिएगा। तीन ग्रह वक्री हो रहे और शास्त्र ये कहते हैं कि जब तीन ग्रह वक्री हो तो सावधानी जरूर बरतनी चाहिए। डरा नहीं रहा हूं, संकेत दे रहा हूं। तो बारह के बारह राशियों के लोगों के लिए बहुत कुछ अच्छा भी है तो बहुत कुछ सावधानियां भी है, तो मेरे साथ रहिएगा। दूसरा, सभी लोगों का यह सवाल रहता कि Daati Maharaj ये राशिफल किस आधार पर है? भाई राशिफल जो भारतीय पद्धति है, मैं बहुत गहनतम अध्ययन के बाद बताना चाहता हूं कि चंद्र राशि के आधार पर ही राशिफल सटीक बैठता है। तो ये आपकी अपनी नाम राशि, चंद्र राशि के आधार पर राशिफल मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं। ये जो राशिफल है ये मेरा अनुभव है, लादने का स्वभाव मेरा नहीं है और सेकंड ओपिनियन का अधिकार हमेशा आपका रहा है। तो जून का महीना, जून का जो प्रारंभिक दिन है, पहला दिन है, माह का आरंभ है, जो प्रातःकालीन लगन है वो वृषभ लगन है। वृषभ लगन में सूर्य और राहु है। मंगल, बुध, शुक्र मिथुन राशि दूसरे भाव में, बृहस्पति, चंद्रमा कुंभ राशि दसम भाव में, शनि मकर राशि नवम भाव में, केतु वृश्चिक राशि अष्टम भाव में। शनि इस समय वक्री अवस्था में है। 15 जून 2021 तक शनि और सूर्य और राहु में नवम पंचम योग, बृहस्पति, चंद्रमा, मंगल और बुध शुक्र में नवम पंचम योग। 2 जून से कर्क राशि में मंगल का प्रवेश होगा और मंगल जब कर्क राशि में प्रवेश करेंगे तब शनि से समसप्तक योग बनाएंगे और कर्क राशि में मंगल ज्योतिषीय भाषा में नीच का कहा जाता है।
तो संपूर्ण ग्रह योगायोगों को देखते हुए जून 2021 संपूर्ण विश्व को सावधानी का संकेत दे रहा है। मैदनी ज्योतिष के अनुसार गोचर में राहु के साथ सूर्य का भ्रमण ये समय अनुकूलता का संकेत नहीं दे रहा है। उठापटक है, संयम और धैर्य बहुत जरूरी है और प्राकृतिक प्रकोप का सामना करना पड़ेगा। ये मेरा अनुभव है साथियों, समझने की कोशिश करना। पूरे विश्व में एक हलचल होगी, युद्ध की स्थिति रहेगी और बहुत से देशों में टकराव भी रहेगा और युद्ध हो भी सकते हैं। भारत का भाग्येश और कर्मेश शनि है और देवाधिदेव शनिदेव स्वराशि दसम भाव में गोचर कर रहे हैं। तो इस बात का संकेत मिल रहा है कि शासन परिपूर्ण समर्पण के साथ जनता को सपोर्ट करेगा। जनता के भलाई के लिए, राष्ट्र के लोगों की भलाई के लिए शासन अपना पूर्ण प्रयास करेगा। लेकिन फिर भी मंगल और शनि का संसप्त योग सावधानी का संकेत दे रहा है। अनावश्यक टकराव, आपदा, दुर्घटना में बढ़ोतरी होती है और विशेषकर कश्मीर, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, दक्षिण भारत के कुछ हिस्से, बिहार, मध्य प्रदेश को विशेष रूप से जून के महीने में सावधानी का संकेत नजर आ रहा है। सावधानी बरतनी चाहिए। दुर्घटनाओं का संकेत नजर आ रहा है। इन प्रांतों में विशेष रूप से सामाजिक सौहार्द में कमी का संकेत नजर आ रहा है। राजनीतिक उठापटक का संकेत नजर आ रहा है। उग्र प्रदर्शन हो सकते हैं, उपद्रव हो सकते हैं, हिंसक घटनाएं घट सकती। राजनीतिक उठापटक के साथ आपसी कलह और प्राकृतिक प्रकोप की संभावना भी इन ग्रह नक्षत्रों में नजर आ रही है। बृहस्पति और राहु का त्रिएकादश संबंध, बंधुओं, किसी भी रूप में बृहस्पति का राहु के साथ संबंध अच्छा नहीं माना गया है। और जब भी बृहस्पति राहु के साथ संबंध बनाता है, ऐसी अवस्था में प्रमुख पदों पर विराजमान राष्ट्र के प्रबुद्ध लोग अपनी भाषा शैली में राष्ट्रहित जरूर रखना चाहिए। यदि अनर्गल बयानबाजी बड़े पदों पर विराजमान लोगों ने करी तो राष्ट्र के सांप्रदायिक सौहार्द में कमी आ सकती है। बृहस्पति और राहु का त्रिकादश संबंध राजनी, लूटपाट, अग्निकांड, विस्फोट, खेती को नुकसान, प्राकृतिक आपदा का सामना करना पड़ सकता है, ऐसा हमारा ज्योतिष शास्त्र कहता है। विश्व भी मैदिन, मैदनी ज्योति के अनुसार विश्व भी, चाहे वो इराक हो, चाहे ईरान हो, चाहे खाड़ी देश हो, चाहे इजराइल हो, चाहे फिलिस्तीन हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे नेपाल हो, चाहे चीन हो, श्रीलंका हो, पाकिस्तान हो, यूरोप हो, वर्मा हो, भारत हो, यहाँ, यहाँ सभी इन देशों में ये समय टकराव का है, जन आक्रोश का है, प्राकृतिक दुर्घटनाओं का है। सावधानी अपेक्षित है, संघर्ष बढ़ेगा। पुनः राष्ट्रहित में कहना चाहता हूं कि जून का महीना 12 के 12 राशियों के लिए लाभ है, लेकिन सावधानी का संकेत भी दे रहा है। शासन को अंतिम पंक्ति के लोगों पर विशेष ध्यान देना पड़ेगा और सीमाओं पर पैनी नजर रखनी होगी। महंगाई नहीं बढ़े, इस समय शासन को थोड़ा सा प्रयास करना होगा और शासन ने जून में थोड़ा सा प्रयास समाज और राष्ट्र और जनता के लिए कर दिया तो आने वाला समय शासन के लिए बड़ा ही उपयोगी रहेगा।
मित्रों और साथियों, ये एक ज्योतिषीय विश्लेषण है और मेरा शोध था। गणित की गणनाओं के अनुसार ग्रह योगा को देखते जो मुझे नजर आ रहा था वो मैंने आपके सामने रखा। सटीक भविष्यवाणी प्रजापिता ब्रह्मा ही कर सकता और कोई नहीं। मेरा तो एक छोटा सा प्रयास है, संभव मेरे से गलती भी हो सकती। मैं मेरा सभी से अनुरोध है कि राष्ट्र हित में सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए, शोध करना चाहिए और सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका, और सेकंड ओपिनियन लेना गुनाह नहीं, ये मेरे विचार है और मैं अपने विचार किसी पर नहीं लाता हूँ। मात्र राष्ट्र की भावना, राष्ट्र हित की भावना में मैं सेवा कार्य करूँ, मानो न मानो आपकी मर्जी, न मना रहे। और एक बात कहना चाहता हूँ, क्योंकि 10 जून 2021 शनि जयंती महोत्सव और संपूर्ण राष्ट्र को शनि जयंती महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। अद्भुत उपाय बताऊंगा कि कष्टों में कमी आए। थोड़ी देर मेरे साथ रहिएगा। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों, जून 2021 आपके लिए कैसा रहेगा ग्रह नक्षत्रों गणना से, लेकिन उससे पहले कुछ कहना चाहता हूं। साथियों और मित्रों, कदर करनी है तो जीते जी करो, कदर करनी है तो जीते जी करो। मरने के बाद तो पराये भी रो देते हैं भाई, इसलिए जीते जी अपनों की, अपने माँ बाप की कदर जरूर करो, उनको समय जरूर दो, उनके साथ जरूर बैठो। ये कार्य जरूर करना जीवन में आधी समस्या का समाधान तो खाली अपनों के साथ बैठने से हो जाता है। वृषभ राशि वालों, जून का महीना क्या संकेत दे रहा है? तो जून के महीने में माह के आरंभ में राशि अधिपति वृषभ राशि का स्वामी शुक्र मंगल और बुध के साथ दूसरे भाव में गोचर कर रहा है और 2 जून को 2021 को मंगल कर्क राशि तीसरे भाव से गोचर करेंगे। सूर्य राहु के साथ वृषभ राशि लगन भाव से गोचर कर रहे हैं और 15 जून को सूर्य मिथुन राशि दूसरे भाव में आ जाएंगे बुध और शुक्र के साथ। बृहस्पति चंद्रमा के साथ कुंभ राशि दसम भाव में और बृहस्पति 20 जून को कुंभ राशि में वक्री हो जाएंगे। शनि वक्री अवस्था में नवम भाव में और केतु वृश्चिक राशि सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं। वृषभ राशि वालों के लिए जून का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से ठीक ठाक रहेगा। जहां एक और कुछ राहत मिलेगी, वहीं कुछ समस्याओं का सामना भी करना पड़ेगा। तो चलिए वृषभ राशि वालों के लिए शिक्षा, कामकाज, व्यवसाय, नौकरी, धन, परिवार, स्वास्थ्य के हिसाब से कैसा रहेगा 2000 जून 2021, बात करते हैं rashifal के लिए। एक बात कहना चाहता हूं, 10 जून 2021 शनि जयंती महोत्सव, भगवान शनिदेव की कृपा से कैसे धन की बारिश हो, अद्भुत उपाय बताऊंगा कि आपके सारे कष्ट मिटे। लेकिन उससे पहले बात करते हैं वृषभ राशि वाले विद्यार्थियों की शिक्षा के बारे में। वृषभ राशि वाले विद्यार्थियों के लिए जून का महीना शिक्षा के दृष्टिकोण से कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम और संघर्ष का संकेत दे रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में लापरवाही से बचना होगा, पढ़ाई में मन लगाना होगा, अन्यथा परीक्षा परिणाम प्रतिकूलता दे सकता है। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में दाखिला संबंधी मामलों में कड़ी मेहनत करनी होगी, तभी सफलता मिलेगी। अच्छे स्कूल और कॉलेज में प्रवेश तो मिलेगा, लेकिन इस मामले में 15 जून 2021 के बाद सफलता का योग ज्यादा नजर आ रहा है। नमो नारायण। और बात करते हैं युवाओं के लिए। वृषभ राशि के जातक जातिकाओं के लिए, भाई बहनों के लिए जून का महीना पूर्वार्ध यानी 14 जून तक कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम का संकेत दे रहा है। उच्च शिक्षा, कैरियर और व्यवसाय में प्रतिकूल परिस्थितियों से बचने के लिए कड़ी मेहनत और कठिन परिश्रम करना होगा। अपने स्वभाव को नियंत्रण में रखना होगा। परंतु 15 जून से नक्षत्र गणना अनुकूलता का संकेत दे रहा है। कठिन परिस्थितियों से पीछा छूटेगा। सफलता प्राप्ति के लिए किए गए प्रयास सार्थक होंगे। मन अनुकूल परिवर्तन का प्रबल योग, माता पिता की सलाह को ठुकराना नुकसानदायक रहता है, इस बात पर ध्यान दें। संभव हो तो इस महीने कार्य परिवर्तन नहीं करिए तो बहुत अच्छा रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए व्यवसाय, नौकरी, कामकाज, पैसा। वृषभ राशि वालों के लिए जून का महीना सफलता तो देगा, लेकिन स्वार्थ की भावना और अपने अहंकार को काबू में रखना पड़ेगा। वृषभ राशि वाले सभी भाई बहनों के लिए जून का महीना सफलता का संकेत दे रहा है, लेकिन स्वार्थ की भावना, खाली लेने की इच्छा नहीं रखना, देने की इच्छा भी रखना, अपने अहंकार को काबू करना पड़ेगा। इन दो चीजों पे यदि आपने काबू कर लिया तो ये महीना मनोनुकूल सफलता का संकेत दे रहा है। रुके हुए कार्य बनेंगे, उत्साह और कठिन परिश्रम का मनोनुकूल फल प्राप्त होगा। व्यवसाय में धन लाभ और उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। सरकारी अधिकारियों का पूर्ण सहयोग मिलेगा और देनदारियों से छुटकारा मिलेगा। धन संबंधी परेशानियों का निवारण होगा। आप अपने व्यवसाय में सफलता महसूस करेंगे। छोटे भाई बहन और कर्मचारियों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और सरकार संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी। सरकारी कार्यों में आ रही विघ्न बाधाओं से छुटकारा मिलेगा और वाहन प्राप्ति का प्रबल योग, सहयोगियों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और कानूनी मसले हल होंगे। परंतु 2 जून को मंगल अपनी नीच राशि कर्क से आपकी राशि से तीसरे भाव में गोचर करेगा, इसलिए यदि आपने अकारण क्रोध किया, अहंकार किया या फिर अत्यधिक आत्मविश्वास रखा तो व्यवसाय, नौकरी और आर्थिक परिस्थितियों का भी सामना करना पड़ सकता है। वैसे भी नौकरी के दृष्टिकोण से सूर्य का राहु के साथ भ्रमण करना अनुकूलता का संकेत नहीं दे रहा है। 15 जून तक सावधानी अपेक्षित है नौकरी को लेकर, लेकिन 15 जून के बाद राहत मिल जाएगी। 15 जून जून तक नौकरी में कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। सहकर्मी और बॉस के साथ अनावश्यक टकराव नौकरी में बाधा के संकेत दे रहे हैं। इस समय नौकरी में परिवर्तन नहीं करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। फिर याद दिलाना चाहता हूँ, 15 जून 2021 के बाद नौकरी संबंधी परेशानी में कमी आएगी। फिर भी अपने काम में सतर्कता बरतें, वाणी में मिठास रखें और अपने दायरे में रख के काम करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। नमन बात करते हैं सामाजिक और पारिवारिक। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से वृषभ राशि वाले भाई बहनों के लिए पंद्रह जून 2021 तक समय पारिवारिक और सामाजिक रिश्तों को संभाल कर रखना होगा। दूसरे भाव में मंगल, बुध, शुक्र का गोचर सावधानी का संकेत दे रहा है। सूर्य राहु से पीड़ित है, इसलिए अपनों को साथ लेके चलना पड़ेगा। इस समय पारिवारिक रिश्तों की टकराव की संभावना, इससे बचना होगा। और पारिवारिक संपत्ति को खरीदते और बेचते समय पारिवारिक सदस्य को साथ लेना बहुत जरूरी, अन्यथा अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता। आपके लिए संभव हो तो इस समय भूमि, भवन, वाहन का क्रय और विक्रय दोनों नहीं करें, बड़ा शुभ रहेगा।
वैवाहिक जीवन में अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर इस समय सावधानी के संकेत नजर आए। घटना इस बात का संकेत दे रही कि शादी ब्याह के मसलों में विघ्न और बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। संतान पक्ष को लेकर सावधानी बरतनी होगी। साथ ही इस समय ऋण के लेन देन से बचना बहुत जरूरी। विवादित सौदों में पूंजी निवेश नुकसान देगा। व्यवसाय की यात्राओं में हल्की सी चूक मोटा नुकसान दे सकती है और बचना चाहिए आपको यात्रा। 15 जून 2021 के बाद धीरे धीरे परिस्थितियों में अनुकूल बदलाव आएगा। बृहस्पति देव की अनुकूल दृष्टि की वजह से पारिवारिक सदस्य आपके साथ खड़े रहेंगे। आपको परिजनों का खूब प्यार मिलेगा। मातृ पक्ष अनुकूल रहेगा और उनके सहयोग से आर्थिक पक्ष में सुधरता अवश्य आएगी। भाई बहन भी सहयोग करेंगे और दाम्पत्य जीवन में सामंजस्य बना रहेगा। नमन बात करते हैं स्वास्थ्य की। वृषभ राशि वाले भाई बहनों के लिए स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से 15 जून तक का समय विशेष सतर्कता का संकेत रहा। 15 जून 2021 तक वृषभ राशि के भाई बहनों को थोड़ी सी सावधानी बरतनी होगी। इस समय सूर्य राहु से पीड़ित है भाई। उच्च रक्तचाप, अपच, आंतों संबंधी बीमारी, पेट या दिल संबंधी कोई बीमारी है तो चिकित्सा में लापरवाही नहीं करें। रक्त विकार, संक्रमण या गर्मी की कोई प्रॉब्लम है तो तुरंत डॉक्टर से बात करिएगा। 15 जून के बाद स्वास्थ्य संबंधी परेशानी में भी कमी आएगी। नमो नारायण। वृषभ राशि वालों, क्या विशेष सावधानी है इस समय? वृषभ राशि वालों, जून के महीने में अपनी व्यक्तिगत कमजोरियों को कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। किसी को पैसा उधार देने से बचे, रिश्ते खराब हो जाएंगे। व्यवसाय में पूंजी निवेश सोच समझ कर करें, नुकसान की संभावना है। अपने व्यवहार और अपनी वाणी पर अंकुश रखना बहुत जरूरी, अन्यथा नुकसान है। साझेदारी कार्य में विशेष सावधानी, दूसरों के मामलों में पड़ना नुकसानदायक रह सकता है। क्या उपाय करें? हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म निर्मित स्नान उपरांत दूध में रोटी को चूर दीजिए और कुत्ते को खिला दीजिए। अद्भुत उपाय है। वृषभ राशि वालों, पूरे महीने जून के इस पूरे महीने में मां लक्ष्मी के श्री विग्रह के सामने हर रोज 9 गुलाब के पुष्प अर्पित करिए। और 10 जून 2021 शनि जयंती महोत्सव और अद्भुत दिन है। बरसेगा धन, होगा परेशानियों का निवारण, घर आएगी मां लक्ष्मी, मिटेंगे कष्ट। बता रहा हूं जो उपाय कर लेना। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत यदि लॉकडाउन नहीं है तो आप देवाधिदेव शनिदेव के मंदिर में जरूर जाइए और श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र सोलह फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। और लॉकडाउन है तो घर में ही भगवान शनिदेव के नाम से सरसों का तेल का दीपक जलाइए और साथ में घी का तेल का दीपक जलाइए। सुधासन पर बैठ जाइए। ओम शम धरणी धराय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करें। यूट्यूब पे मिल जाएगा या गूगल पे मिल जाएगा। शिव महिमन स्त्रोत के साथ पाठ करिए। पीले कपड़े में सवा किलो साबुत हल्दी बांधकर किसी मंदिर या पूजा स्थान में दान रख के आ जाइए, बहुत अच्छा रहेगा। शनि जयंती के पावन पर्व पर ध्यान रखिएगा। शनि जयंती के पावन पर्व पर वृषभ राशि वालों पीले कपड़े में सवा किलो साबुत हल्दी बांधकर भगवान शनिदेव के मंदिर में रख के आ जाना। अपने घर में और मां भगवती के घर में, मां भगवती के मंदिर में ग्यारह घी के दीपक जलाइए और अपने घर में उस दिन ग्यारह, इकतीस या इक्कीस सरसों के तेल के दीपक जलाइए और घर के हर कोने में रखिए और माई के श्री चरण में चुनरी भेंट कर देते हैं तो देवाधिदेव शनिदेव की कृपा मिलेगी, धन आएगा, नौकरी में सफलता मिलेगी, कारोबार संबंधी परेशानी का निवारण होगा और रोगों से पीछा छूटेगा और ये वायरस में अवश्य कमी आएगी। नमो नारायण। साथियों और मित्रों, मैंने अपने विचार रखे, मानो न मानो आपकी मर्जी, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आपका रहेगा। राष्ट्र का नागरिक हूं, निवेदन जरूर करूंगा, दो गज की दूरी और मास्क जरूरी है। नमो नारायण। इन तीस साल में देवाधिदेव शनिदेव की कृपा से गौ माता की सेवा में लगा रहा। पिछले दो तीन सालों से मेरी परिस्थितियां इतनी अनुकूल नहीं हैं। जित, जितनी मस्ती में मैं गौ माता की सेवा करता था उसमें थोड़ा सा व्यवधान आया है। राष्ट्र में पूर्ण विश्वास है, क्योंकि लोगों ने मेरे से जब कहा कि राष्ट्र आपकी बात सुनते हैं, राष्ट्र आप पे विश्वास करते हैं, इसी विश्वास और इसी भाव के साथ आपके सामने आया कि मित्रों और साथियों, मेरी आर्थिक परिस्थिति इस समय ठीक नहीं है, मुझे गौ माता की सेवा में आपका सहयोग चाहिए। आप गौ माता की सेवा करेंगे तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं, जो मैं जानता हूं। मेरे आराध्य देवाधिदेव शनिदेव और गुरु महाराज जी की दया से ज्योतिष के आसपास रहने का अवसर मिला। आपको ज्योतिषी समाधान में मेरा सहयोग चाहिए। मैं कोई प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं और नहीं मैं हथेली में सरसों उगाता हूं। मैं प्रयास करता हूं, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा ज्योतिषी समाधान के लिए। और इसकी एवज में मैंने आप लोगों से निवेदन किया था कि आप गौमाता के लिए इक्कीस सौ रुपया गौशाला में जरूर दें। आप सभी लोगों ने मेरे पे विश्वास किया और आप सहयोग कर रहे हैं, उन सभी को मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि जो व्यक्ति मेरी गौमाता का सेवा करता है वो इस समय मेरा भगवान है। भाई, मेरी गौमाता भूखी नहीं रहे, मेरी गौमाता को चारा मिले, और जो भी दानदाता, जो भी राष्ट्रभक्त गौमाता की सेवा करता है उनको मैं प्रणाम करता हूं। निवेदन इतना ही है कि अब गर्मी आ गई है, इस समय चारा की बहुत तकलीफ बढ़ेगी। इतना दिन तो फिर भी खेतों में थोड़ा बहुत चारा था, इस समय गर्मी आने की वजह से चारे की तकलीफ ज़्यादा नजर आ रही है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि गायों के लिए हरा चारा मिल जाए, ऐसा कुछ प्रयास करिए। नंबर आपके सामने में है, इन नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में ज़रूर बात करूंगा और ये मेरा सौभाग्य होगा कि आप लोग गौ माता की सेवा कर रहे हैं, कहीं मैं आपको सहयोग करूं। जब आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी इन नंबरों पर मैं आपसे उपलब्ध रहूंगा। इन नंबरों पर कहकर आप समय पर समय ले लीजिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि दो चार दिन लग सकता है क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। हर रोज़ मैं मुश्किल से दस या बारह लोगों से बात कर सकता हूँ, क्योंकि ज्योतिषी समाधान के लिए थोड़ी साधना भी चाहिए, तो मैं उसमें रहता हूँ। आप सभी से मेरा निवेदन कि आप सभी लोग शनिधाम गौशाला में सहयोग करें और उसकी एवज में Daati Maharaj आज की सेवा में हाजिर हैं, हाजिर थे और हाजिर रहेंगे। चिड़ी चौंच भर गई नदी ने घटियो नीर, परमारथ के कारण ही मानव धरा शरीर। सेवा का फल हमेशा मीठा होता है साथियों, और समय बड़ा बलवान है, समय एक सा नहीं रहता है। आज मेरी परिस्थिति है कि मैं आपसे निवेदन कर, आज तक मैंने राष्ट्र से कभी पैसा नहीं मांगा। मैंने ये जरूर कहा कि सेवा में ध्यान दीजिए, मैं भी सेवा करूं, आप भी सेवा करिए। इस समय मैं खाली वाणी से आपकी सेवा कर पा रहा हूं। मेरी आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं है कि मैं गौ सेवा के लिए खड़ा रह सकूं। गौशाला में गायों को तकलीफ नहीं आए। पुनः मेरा निवेदन कि आप सभी लोग गायों के हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। और इसके लिए मैंने छोटा सा निवेदन कि यदि राष्ट्र के लोग इक्कीस सौ रुपया भी गौशाला में दे देंगे तो कुछ तो मुझे सहयोग मिलेगा। जो लोग सहयोग कर रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत आभार, और जो लोग सहयोग के लिए आगे आएंगे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना कि शनि भगवान उनकी रक्षा करें, उनका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। मित्रों और साथियों, Daati Maharaj जीवन भर आपके आभारी रहेंगे इस सेवा के लिए। मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, उन्हें तकलीफ नहीं आए, थोड़ा सा प्रयास जरूर करें। नमो नारायण।